गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। REET परीक्षा की तैयारी करने वाले सभी भावी शिक्षकों को Dr. Bhawna sharma Udaipur की तरफ से शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। डाउटफुल टेस्ट सीरीज का पांचवा टेस्ट आज हम प्रारंभ करने जा रहे हैं। देखते हैं टेस्ट नंबर फाइव का पहला प्रश्न। यण प्रत्याहारे अंतस्थ वर्णानाम अल्पप्राण वर्णानाम च उचित क्रमो अस्ति। देखिए, एक प्रश्न में मैं कम से कम चार से पांच प्रश्न समझाने का प्रयास प्रतिदिन कर रही हूँ। यहाँ पहला प्रश्न भी हमारा इसी तरह का है। देखिए, पहले प्रश्न में लिखा है यण प्रत्याहार में या फिर अंतस्थ वर्णों में या अल्पप्राण वर्णों का उचित क्रम क्या है। यण प्रत्याहार ही अंतस्थ वर्ण है, अंतस्थ वर्ण ही अल्पप्राण वर्ण है। तो हमसे पूछा गया है कि यण प्रत्याहार का, अंतस्थ वर्णों का और अल्पप्राण वर्णों का, अर्थात इन सभी का उचित क्रम क्या है। देखिए, पहला क्वेश्चन तो हमारा यही बन जाता है कि हमसे ये पूछा जाए कि यण प्रत्याहार के अन्य नाम क्या-क्या हैं, तो अंतस्थ वर्ण भी है और अल्पप्राण वर्ण भी है। तो इन तीनों में से कोई भी एक नाम दे देंगे आपको तो इनका सभी का उत्तर समान ही रहेगा। तो यण प्रत्याहार ही अंतस्थ वर्ण है और अंतस्थ वर्ण ही अल्पप्राण वर्ण है। तो इन सब का उचित क्रम क्या है। देखिए, हिंदी और संस्कृत दो भाषाओं में इनके उचित क्रम हमें याद रखने हैं। तो देखिए, फर्स्ट ऑप्शन है आपका य र ल व और दूसरा ऑप्शन है आपका य व र ल, तीसरा ऑप्शन है आपका य ल र व और चौथा ऑप्शन है सर्वे। तो सामान्यतया देखने पर पता चलता है कि सर्वे ऑप्शन तो हम लोग इस एज में आकर नहीं करेंगे और ना ही हम स ऑप्शन करेंगे। हमारा जो मैक्सिमम कंफ्यूजन है वो ऑप्शन अ और ब को लेकर रहता है। तो देखिए, एक बहुत ही सरल स्टोरी के माध्यम से मैं आपको याद करवा दूंगी और उसको शायद आजीवन आप नहीं भूल पाएंगे, ये ऐसा कॉन्सेप्ट है। देखिए, ऑप्शन अ में लिखा है य र ल व, तो आपको याद रखना है कि जहाँ पर लव एक साथ आ जाए, ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर लव एक साथ आ जाए वो तो आपको करना है हिंदी वर्णमाला में। आपको याद रखना है कि यदि हिंदी वाले पेपर में यदि आपसे पूछा जाए कि अंतस्थ वर्णों का या अल्पप्राण वर्णों का सही क्रम क्या है, तो आपको देखना है कि लव कहाँ एक साथ आया। लव आएगा तो आपका हिंदी का आंसर हो जाएगा। और यदि आपका य व र ल, यदि आपका वर एक साथ आ जाए तो आपको याद रखना है कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये आपकी संस्कृत भाषा का है।
फिर से सुनेंगे, लव एक साथ आ जाए तो हिंदी भाषा का उत्तर हो जाएगा, जबकि वर एक साथ आ जाए तो संस्कृत भाषा का उत्तर हो जाएगा। इसको भी आपको याद नहीं करना है, आपको तो सिर्फ इतना याद करना है कि जब आपने हिंदी की वर्णमाला पढ़ी, अर्थात कम से कम पाँच छः वर्ष में आपने जब हिंदी की वर्णमाला पढ़ी थी तो आप बहुत ही छोटे बालक थे और छोटे बच्चों को सभी लव करते हैं। याद रखना है आपको कि जब आपने हिंदी की वर्णमाला पढ़ी थी यर लव, तो आप शिशु अवस्था में थे, शैशव अवस्था में थे, या हम कह सकते हैं कि बाल्यावस्था की स्टार्टिंग में थे। तो उस समय आपको क्या है कि छोटे बच्चों को सभी लव करते हैं, तो लव आ जाए तो आपको हिंदी याद रखनी है। जबकि देखिए आप सभी जितने भी मेरे भाई सुन रहे हैं उन सभी भाइयों के लिए मैं कहना चाहूँगी कि आप इस एज में आकर जब REET में संस्कृत भाषा की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी वर बनने की अवस्था में हैं। याद है ना, आप सभी अभी अपने आप को जज कीजिए। काफ़ी सारे भाई तो मेरे वर बन चुके हैं और काफ़ी सारे भाई वर बनने की तैयारी कर रहे हैं। REET का परिणाम आते ही वर बन जाएंगे वे सभी। तो आपको याद रखना है कि यदि वर आ गया एक साथ तो वर बनने की एज हमारी, वर बनने की एज में हमने क्या पढ़ा है, अभी संस्कृत पढ़ा है। जबकि लव आ गया तो हमारा हिंदी हो जाएगा और संस्कृत पढ़ते समय अभी हम वर बनने की अवस्था में हैं, तो वर आ गया तो आपको संस्कृत याद करना है। तो ये जो स्टोरी थी, ये जो कॉन्सेप्ट था, बहुत इंजॉय से आप इसको पढ़ेंगे और आजीवन शायद नहीं भूल पाएंगे, ऐसा कॉन्सेप्ट था। तो फिर से देखेंगे क्वेश्चन नंबर वन को, यण प्रत्याहार, अंतस्थ वर्ण और अल्पप्राण वर्णों का उचित क्रम क्या है। लव यदि आ गया तो आंसर हो जाएगा हिंदी, क्योंकि हमने जब हिंदी की वर्णमाला पढ़ी थी तो हम शिशु थे, बाल्यावस्था में थे और बाल्यावस्था में सभी क्या हमें क्या करते हैं, लव करते हैं। जबकि आज जब हम संस्कृत पढ़ रहे हैं तो संस्कृत पढ़ने की अवस्था हमारी वर बनने की अवस्था है। तो वर एक साथ आ गया कहीं पर भी तो वो हो जाएगा कि संस्कृत में यण प्रत्याहार, अंतस्थ वर्णों और अल्पप्राण वर्णों का सही क्रम क्या होगा। चलिए देखते हैं next question, question number second. Question number second है उष्म वर्णों का, महाप्राण वर्णों का और शल प्रत्याहार का उचित क्रम क्या है। देखिए उष्म वर्ण को ही अल्पप्राण, उष्म वर्णों को ही महाप्राण वर्ण कहते हैं और महाप्राण वर्णों को ही शल प्रत्याहार कहते हैं। तो ये तीनों नाम एक ही विषय वस्तु के हैं। तो आपको याद रखना है कि यदि आपसे पूछा जाए कि श श स ह क्या है, ऑप्शन ए में दिया जाए उष्म वर्ण, बिल्कुल सही है। ऑप्शन ब में दिया जाए महाप्राण वर्ण, बिल्कुल सही है। ऑप्शन स में दिया जाए शल प्रत्याहार तो भी बिल्कुल सही है। यानी सर्वे ऑप्शन आपका सही होगा। तो एक नाम के साथ दो नाम आपको याद करने हैं। उष्म वर्ण ही महाप्राण वर्ण है, महाप्राण वर्ण ही शल प्रत्याहार है। तो देखिए हमसे इनका सही क्रम पूछा गया है।
देखिए, सारे श बोलने में एक जैसे ही लगते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है, लेकिन आपको मैं बहुत सरल तरीके से इंजॉय करते हुए याद करवाऊंगी और ये जो कॉन्सेप्ट है ये भी आपको ताउम्र याद रहेगा वैसा ही है। देखिए, कॉन्सेप्ट अपना ये है कि जैसे ही हम सुबह उठते हैं तो सबसे पहले हम भोलेनाथ अर्थात शंकर भगवान को याद करते हैं। तो हम सबसे पहले लिखेंगे शंकर का श। ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले उठते ही हम भोलेनाथ शंकर भगवान नीलकंठ को याद करते हैं। तो हमारा सबसे पहले हो गया श कि हे भगवान, हमें हमारी सबसे ज़्यादा डिमांड तो इस बार REET परीक्षा में पास होने की है, तो भगवान हमें REET परीक्षा में पास करवा देना। तो सबसे पहले हम शंकर भगवान से प्रार्थना करेंगे, तो पहला श आपका हो जाएगा शंकर का श। इसके बाद देखिए, पढ़ते पढ़ते जब शाम हो जाती है, बहुत कम से कम चौदह से पंद्रह घंटे आपको पढ़ना पड़ रहा है, तो लास्ट में आप पढ़ाई को सहन करते करते थक जाते हैं। तो लास्ट में आपको याद रखना है कि सह, सह यानी सहन, सह से आपको याद रखना है कि हम सहन करते करते थक गए। तो देखिए, दो श आपके आ चुके हैं, एक शंकर का श आ चुका है और एक सब्जी वाला स आ चुका है और अंत में ह आ चुका है। अब एक ही तरह का श आपको भरना है। तो नेचुरली शंकर का श आ गया, सब्जी का स आ गया, अब आपको श भरना है और निसंदेह वो कौन सा वाला श होगा, षटकोण का श। तो ये हो गया आपका ऊष्म वर्णों का सही क्रम, श श स ह। फिर से सुनेंगे स्टोरी को। सबसे पहले शंकर भगवान से प्रार्थना करेंगे सुबह उठते ही, तो शंकर का श सबसे पहले आएगा। और लास्ट में रात की बारह एक बजे तक हम पढ़ते पढ़ते यानी पढ़ाई को सहन करते करते थक जाते हैं, तो सह आएगा सबसे लास्ट में। दो प्रकार के स आ गए हैं और बीच में एक ही स भरना है, तो वो हो जाएगा आपका षटकोण का श। तो ये श श स ह जो है वो आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है और ये ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है ऑप्शन अ में। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन अ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, गो प्लस अग्रम इति किम भविष्यति। गो प्लस अग्रम से क्या बनेगा? देखिए, ये क्वेश्चन मैंने पहले भी अपनी तीस अंकों वाली जो टेस्ट सीरीज थी उसमें दिया है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज में भी मैं इसको इसलिए लेकर आई हूँ कि आपको एक या दो कॉन्सेप्ट पता होंगे, लेकिन इसके तीन कॉन्सेप्ट हैं और तीनों के तीनों बिल्कुल सही हैं। देखिए, गो प्लस अग्रम, सबसे पहली कंडीशन तो ये है कि हम इसको यथावत भी रख सकते हैं, तो गो अग्रम भी आपका बिल्कुल सही है। सेकंड ऑप्शन ये है कि गो में स्थित ओ को ध्यान दीजिएगा, ये जो आपका गो है, इस गो में जो ओ स्थित है उस ओ को अपन अवंग आदेश करते हैं। ध्यान दीजिएगा, अवंग आदेश करते हैं और अवंग में अंग की इत संज्ञा हो जाएगी तो अवशेष रहेगा। देखिए, अव का व पूरा है, ध्यान दीजिएगा, अव का व पूरा है, आगे से अपन ने ग हलंत मिला दिया तो ये बन गया गव।
ध्यान दीजिएगा, ये बन गया है पूरा गव। अब देखिए गव में आपने अग्रम का अ मिला दिया तो ये अ और अ मिलके आ बन गए, तो ये पूरा कॉन्सेप्ट हो गया गवाग्रम। तो ग्रवाग्रम भी आपका बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन देखिए गो अग्रम, यहाँ पर इसको ड जैसा जो दिख रहा है उसको अवग्रह समझिएगा आप। गो अग्रम, देखिए पूर्व रूप संधि जब आपने पढ़ी होगी तो पूर्व रूप संधि में ए अथवा ओ इसके पश्चात अ आने पर हमसे कह रहे हैं कि ए अथवा ओ, तो यहाँ देखिए ओ आया है, इसके पश्चात अ आने पर अ का अवग्रह बन जाएगा तो गो अग्रम रहेगा, तो गो अग्रम भी आपका बिल्कुल सही है। तो यहाँ हमारा सर्वमान्य उत्तर हो जाएगा ऑप्शन the survey. Next question है आपका क्वेश्चन नंबर फोर, निर्धन आमिषः निरामिषः। निर का र हलंत है, र हलंत में आ मिलाने पर रा बन जाएगा। निर्धन आमिषः बराबर निरामिषः, निरामिषः। तो हमसे पूछा गया है कि निर्धन रवः इति भविष्यति, निर्धन रवः क्या बनेगा। देखिए ये जो आपका कॉन्सेप्ट है ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही अच्छे शब्द इससे बनते हैं। देखिए निर्धन रवः एक सूत्र है, र के पश्चात र आने पर पहले वाले र का लोप हो जाएगा। र के पश्चात र आने पर पहले वाले र का लोप हो जाएगा और जिस र का लोप हुआ है उसके आगे वाली मात्रा यदि ह्रस्व है तो उसे दीर्घ करना होगा। तो नी की मात्रा जो है वो ह्रस्व है, नी की मात्रा को हमने दीर्घ किया तो ये बन गया नी, और पीछे से आपका आ जाएगा रवह, तो ये पूरा बन जाएगा नीरवह। रव अर्थात शब्द और नीरव का तात्पर्य है शब्द रहित, यानी जहाँ बिल्कुल भी किसी प्रकार का शोरगुल नहीं हो वैसा निशब्द स्थान। देखिए यदि आपसे पूछा जाए निर्धन रवह नीरवह, इस नीरवह में कौन सी संधि है, तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर विसर्ग संधि है। यहाँ पर एक सूत्र लगेगा आपका रोरी। रोरी सूत्र हमसे कहता है कि र के बाद र आने पर पहले वाले र का लोप हो जाएगा। और एक दूसरा सूत्र है ढ लोपे पूर्वस्य दीर्घो अण। यह सूत्र हमसे कह रहा है कि दीर्घो अण यानी आगे वाली मात्रा दीर्घ हो जाएगी। तो इस प्रकार आपका शब्द बन गया निर्धन रवह नीरवह। तो इसके अनुसार क्वेश्चन नंबर चार का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच, प्रत्याहाराः कति विधः, प्रत्याहार कितने हैं? देखिए दो तरह के कंफ्यूजन वाले आंसर्स हमें देखने को मिलते हैं। कहीं किसी पासबुक में लिखा है बयालीस अर्थात द्वाचत्वारिंशत, और कहीं कहीं पर लिखा है चौवालीस अर्थात चतुश्चत्वारिंशत। दोनों में स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड है। तो देखिए प्रत्याहाराः कति विधा सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड में भी काफ़ी बार पूछा गया है और वहाँ आपको सही आंसर करना है बयालीस, और बयालीस नाम का आंकड़ा यदि नहीं है तो वहाँ आपको याद करना है द्वाचत्वारिंशत, द्वाचत्वारिंशत अर्थात कितना, बयालीस, बयालीस आपका सही उत्तर होगा। अब देखिए मूलतः प्रत्याहार तो बयालीस ही थे, किंतु दो प्रत्याहार अंत में और जोड़े गए, तो इस प्रकार प्रत्याहार वर्तमान में चौदह हैं, लेकिन प्रत्याहार कति विध इसका जो आंसर है वो सर्वमान्य उत्तर वही होगा, कितना, बयालीस अर्थात द्वाचत्वारिंशत। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स, इदम शब्दस्य त्रिविध लिंगेषु अशुद्ध रूपम किम। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। इदम शब्द के जो तीनों रूप हैं, ये तीनों रूप आपको याद करने हैं, क्योंकि ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जाएगा जैसे मैंने क्वेश्चन छः में दिया है, लेकिन कई बार ये अशुद्धि संशोधन में भी आ, दिया जाता है और वो कैसे दिया जाएगा मैं इस छठे क्वेश्चन के जस्ट बाद आपको बता रही हूँ। देखिए ऑप्शन अ में लिखा है ईयम स्त्रीलिंग, ध्यान दीजिएगा ईयम स्त्रीलिंग, तो ईयम स्त्रीलिंग बिल्कुल सही ऑप्शन है। सेकंड ऑप्शन है अयम पुल्लिंग, ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है। तीसरे में है ईदम नपुंसकलिंग, ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन है। तो अशुद्ध रूप कौन सा है, तो हम कहेंगे को अपि न, अर्थात कोई भी रूप अशुद्ध नहीं है। तो आपको याद रखना है कि मूल शब्द तो आपका रहेगा ईदम, लेकिन स्त्रीलिंग में बनेगा ईयम। अब देखिए हमसे अशुद्धि संशोधन में कैसे पूछा जाएगा। आपसे पूछा जाएगा, पूरा सेंटेंस होगा आपका, मैं जहां अशुद्धि होगी वही लिखकर बताती हूँ। इयम पुस्तकम सुंदरम अस्ति, यह पुस्तक सुंदर है। अब देखिए पुस्तक शब्द नपुंसकलिंग में है, यदि पुस्तक शब्द नपुंसकलिंग में है तो पुस्तक की जो विशेषता है कि यह, यह पुस्तक, यह भी आपका नपुंसकलिंग में आना चाहिए था, किंतु इयम तो आपका स्त्रीलिंग में है, अतः ये आपका इयम अशुद्ध हो गया। तो आपसे इसी प्रकार पूछेंगे, यदि कोई इदम रमा, आपसे पूछा जाएगा इदम रमा, रमा स्त्रीलिंग में है जबकि इदम आपका नपुंसकलिंग में है, तो ये भी आपका अशुद्ध हो जाएगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि इयम और इदम का प्रयोग किस स्थान पर होगा, वो बहुत अच्छे से सोचकर आपको भरना है। ये जितने भी सर्वनामक शब्द हैं ये आपके विशेषण के अनुसार, विशेष्य के अनुसार चलते हैं, और विशेष्य यदि पुल्लिंग में है तो आपको भी पुल्लिंग ही भरना होगा, विशेष्य यदि स्त्रीलिंग में है तो आपको भी स्त्रीलिंग रूप ही भरना होगा। तो देखिए इयम पुस्तकम, पुस्तक नपुंसकलिंग में है तो आपका सही उत्तर होना चाहिए था इदम पुस्तकम। तो इस प्रकार अशुद्धि संशोधन में भी यह ज़रूर से पूछा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर छः का सही उत्तर था को अपि न, अर्थात सभी सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सात, सर्व शब्द पुल्लिंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न। सर्व शब्द पुल्लिंगे, सर्व जो शब्द है आपका सर्वनामक शब्द है एक सर्व, उस सर्व शब्द पुल्लिंग का चतुर्थी एक वचन क्या होगा? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सर्व शब्द पुल्लिंग का चतुर्थी विभक्ति एक वचन क्या होगा? देखिए शब्द रूप और धातु रूप के प्रश्न जब आप एग्जाम में सॉल्व करें तो अपने माइंड में एक पिक्चर बनाइएगा। पिक्चर का मतलब है चतुर्थी एक वचन, तो चौथे लाइन के फर्स्ट में आपको इमेजिन करना है कि हमसे चौथी लाइन का फर्स्ट पूछा है। कहीं पर पूछा जाए षष्ठी का बहुवचन तो छठी लाइन के लास्ट में जाना है, तो वो जो कॉन्सेप्ट है वो आपके माइंड में चलना चाहिए। हमसे पूछा है सर्व शब्द के पुल्लिंग में चतुर्थी एक वचन क्या होगा? ऑप्शन अ है सर्वस्मय, ऑप्शन ब है सर्वस्यय, ऑप्शन स है सर्वाय, ऑप्शन द है सर्वे। देखिए राम होता तो राम का रामाय, तो हम कह देते हैं कि सर्व का सर्वाय, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल अशुद्ध है। ऑप्शन द जो है सर्वे, ये भी आपका बिल्कुल अशुद्ध उत्तर है। हमारा जो कंफ्यूजन है वो ऑप्शन अ और ब में रहता है कि सर्वस्मय या सर्वस्यय। देखिए हमसे बिल्कुल क्लियरली पूछा है कि पुल्लिंग की बात है। आपने सभी ने बहुत अच्छे से सुना होगा तस्मै श्री गुरुवे नमः, और आज तो आप निसंदेह बहुत बार सुनेंगे इसको और बहुत बार आप फॉरवर्ड भी करेंगे अपने टीचर्स को, स्टूडेंट्स को। तो आप याद रखिएगा कि तस्मै श्री गुरुवे नमः, तस्मै, तस्मै आया है, ध्यान दीजिएगा, और पीछे शब्द आया है गुरुवे, गुरु शब्द पुल्लिंग में है तो पुल्लिंग में तो आता है तस्मै। बहुत अच्छे से सुनेंगे, तस्मै श्री गुरुवे नमः, गुरु शब्द पुल्लिंग में है और तस्मै आया है, अर्थात तस्मै तो आएगा पुल्लिंग में। ध्यान दीजिएगा, सर्व शब्द पुल्लिंग में तस्मै आएगा।
तो आपको याद रखना है कि इसी प्रकार सर्व शब्द होगा तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सर्वस्मय, अर्थात पुल्लिंग में मय आएगा, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर एट। फिर वही कॉन्सेप्ट लेकिन केवल हमने लिंग बदल दिया है। सर्व शब्द स्त्रीलिंग, ध्यान दीजिएगा, सर्व शब्द का स्त्रीलिंग हो और स्थान वही हो, चतुर्थी विभक्ति का एक वचन, तो कौन सा रूप होगा? सर्व शब्द के स्त्रीलिंग में चतुर्थी एक वचन में कौन सा रूप होगा? देखिए तस्मै श्री गुरुवे नमः सूत्रानुसार पुल्लिंग में तो आ जाएगा तस्मै, सर्वस्मय, कस्मय, यस्मय, अर्थात मय वाला रूप रहेगा चतुर्थी के एक वचन में। किंतु यदि शब्द स्त्रीलिंग में है तो आपको याद रखना है कि स्त्रीलिंग के चतुर्थी एक वचन में यही आएगा। पुल्लिंग में तो आया था मई, जबकि स्त्रीलिंग में आ जाएगा यही, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा सर्वस्यई। स्त्रीलिंग होगा तो यही और पुल्लिंग होगा तो सर्वस्मय। बहुत ही अच्छे प्रश्न थे क्वेश्चन नंबर सात और आठ, इनके आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। और मैं तो ये कहती हूँ जितनी भी मेरी टेस्ट सीरीज़ है उससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं जाएगा, अतः टेस्ट सीरीज़ को कम से कम दो बार फास्टली रिवाइज ज़रूर करें आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर नाइन। मनस पयस पुल नपुंसकलिंग शब्दस्य प्रथमा विभक्ति एक वचने रूपम स्यात्। मनस और पयस ये दोनों जो नपुंसकलिंग शब्द हैं उनका प्रथमा विभक्ति एक वचन क्या रहेगा? ध्यान दीजिएगा, आपको एक प्रश्न तो आपका यहीं प्रिपेयर हो गया कि मनस और पयस दोनों नपुंसकलिंग शब्द हैं। लिंग वाला एक प्रश्न यहाँ प्रिपेयर हो गया है कि मनस और पयस दोनों ही नपुंसकलिंग शब्द है। दूसरा प्रश्न ये है कि इनका प्रथमा विभक्ति एक वचन क्या होगा? देखिए 90 परसेंट स्टूडेंट्स को ये रहता है कि यदि कोई शब्द नपुंसकलिंग में है तो उसके पीछे अम जोड़ेंगे तो स्टूडेंट कर देंगे मनम और पयम। लेकिन आपको याद रखना है कि मनस और पयस दो ऐसे शब्द हैं जिनके की नपुंसकलिंग में भी विसर्ग लगता है। बहुत ही अच्छा अपवाद है अपने आप में ये कि मनस और पयस नपुंसकलिंग शब्द है, किनको किंतु इनके प्रथमा विभक्ति के एक वचन में विसर्ग लगेगा। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा मनः पयः। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर है ऑप्शन ब मनः और पयः।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर दस, अशुद्ध रूपम अस्ति, निम्नांकित में से क्या अशुद्ध है? रेट लकार भविष्यकाल, क्या भविष्यकाल के लिए लट लकार लगता है? बिल्कुल सही है। क्या लोट लकार आज्ञार्थक है? बिल्कुल सही बात है। क्या लंग लकार भूतकाल है? बिल्कुल सही बात है। क्या लिट लकार विधिलिंग है? तो नहीं, विधिलिंग लकार तो चाहिए अर्थ में आता है। ध्यान दीजिएगा, आपको पढ़ना चाहिए तो चाहिए अर्थ में विधिलिंग लकार आता है, लिट लकार नहीं आता, तो अशुद्ध रूप हो जाएगा आपका ऑप्शन द. तो क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर है आपका ऑप्शन द. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जानाति पदस्य धातुः अस्ति। जानाति इस पद की धातु कौन सी है? जानाति अर्थात जानता है, जानाति अर्थात जानता है, इस पद की मूल धातु कौन सी है? ऑप्शन अ है जा, ऑप्शन ब है जान, ऑप्शन स है जानात, ऑप्शन द है ज्ञा। तो देखिए जानाति पद की मूल धातु जानाति अर्थात जानना या जानता है, जानाति का तात्पर्य है जानता है, और जानने की मूल धातु हो जाएगी ज्ञा, ज्ञा अर्थात जानना। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना क्वेश्चन नंबर बारह, उन्नीस से लेकर निन्यानवे पर्यंत संख्या कस्मिन वचने प्रचलति। बहुत बार रिपीट किया है मैंने, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आपको उन्नीस अर्थात एकोनविंशति ही ध्यान दीजिएगा, उन्नीस अर्थात एकोनविंशति ही, यहाँ से लेकर एकोनविंशति ही, यहाँ से लेकर आपको पूछा है निन्यानवे तक की संख्याएं किस वचन में होगी। तो आपको याद रखना है कि उन्नीस से लेकर निन्यानवे तक की संख्याएं स्त्रीलिंग एक वचन में चलेंगी। यदि लिंग पूछा जाता तो स्त्रीलिंग और वचन पूछा जाता तो एक वचन। तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर तेरह, पंडिताः रिक्त स्थान ग्रामेषु निवसन्ति। पंडिताः रिक्त स्थान ग्रामेषु निवसन्ति। पंडित चार गांवों में रहते हैं। देखिए रिक्त स्थान में चार के ऑप्शंस दे रखे हैं, चार के अनेक रूप दे रखे हैं। देखिए मैंने हमेशा से ही आपको बताया है कि जितनी भी संख्याएं हैं वो विशेषण के अनुसार चलती हैं, जितनी भी संख्याएं हैं वो विशेषण होती हैं और ये विशेषण जो हैं वो पीछे आने वाले विशेष्य के अनुसार चलती हैं। तो गांव जो है आपका, ये जो ग्रामेशु है ये आपका विशेष्य है और संख्याएं सदैव कैसी रहती हैं, विशेषण रहती हैं। ये सारी संख्याएं आपकी क्या हैं, ये विशेषण होती हैं और विशेषण जो है वो विशेष्य के अनुसार चलता है। देखिए ग्रामेशु में जो लिंग वचन और विभक्ति है वैसा ही लिंग वचन और विभक्ति चार संख्या की भी रहनी चाहिए। तो देखिए ग्रामेशु में सप्तमी विभक्ति का एक वचन, सप्तमी विभक्ति का बहुवचन दे रखा है। ग्रामेशु में सप्तमी विभक्ति का बहुवचन दे रखा है, तो आपको भी यहाँ पर चार संख्या का सप्तमी बहुवचन भरना पड़ेगा। ग्रामेशु में जो साउंड है वही साउंड आपका चतुर्षु में है। चतुर्षु ग्रामेषु पंडिताः चतुर्षु ग्रामेषु वसन्ति, अर्थात क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह, पुरुषार्थ चतुष्टयम, पुरुषार्थ चतुष्टयम इस रेखांकित पद में कौन सा वचन है? देखिए पुरुषार्थ चतुष्टयम को सुनकर लगता है कि चार पुरुषार्थ हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। ये जो चार पुरुषार्थ हैं तो चार तो बहुवचन में जाएगा, तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स कर देंगे बहुवचने अ। किंतु आपको पहले भी मैंने क्वेश्चन में बताया है कि यदि किसी संज्ञा के साथ द्वयम, त्रयम एवं चतुष्टयम ये पद यदि बाद में लगे हुए हों, जैसे कि श्लोक द्वयम, श्लोक द्वयम, पुस्तक त्रयम, पुरुषार्थ चतुष्टयम, तो किसी के अंदर किसी के साथ यदि द्वयम, त्रयम, चतुष्टयम है ना, इस प्रकार के पद यदि अंत में लगे हों तो आपको याद रखना है कि वो समस्त पद सदैव एक वचन में चलेगा। तो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पंद्रह। यह नेक्स्ट और आपका लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, उभयोः पदेः कः प्रत्ययः, दोनों पदों में कौन सा प्रत्यय है? ऑप्शन अ है धनवान, ऑप्शन ब है भूतवान। देखिए वान वाले आपके दो प्रत्यय रहते हैं, ध्यान दीजिएगा, दो प्रत्यय हैं जिनके अंत में वान शेष रहता है। एक प्रत्यय का नाम है आपका, एक प्रत्यय का नाम है आपका क्तवतु और एक प्रत्यय का नाम है मतुप। देखिए, धनवान में जो धन शब्द है वो किसी प्रकार की धातु नहीं है। ये जो धन दे रखा है वो आपकी संज्ञा है और संज्ञा के साथ यदि वान आता है, ध्यान दीजिएगा यहाँ संज्ञा है और वान है, संज्ञा के साथ वान आएगा तो आपका प्रत्यय हो जाएगा मतुप प्रत्यय। मतुप प्रत्यय का अर्थ है जिसके पास धन है वो धनवान कहलाता है। तो याद रखिएगा, आगे वाला पद यदि आपका संज्ञा है और संज्ञा के साथ वान लगा है तो तो आपको याद करना है कि प्रत्यय का नाम हो जाएगा मतुप प्रत्यय। अब देखिए दूसरे वाले पद को देखते हैं, भूतवान। भूतवान पद में धातु है। सबसे पहला वाला पद आपका कौन है? धातु है, और धातु का नाम दे रखा है यहाँ पर भू। धातु के साथ वान लगा है तो आपका प्रत्यय हो जाएगा क्तवतु प्रत्यय। धातु के साथ प्रत्यय होने पर आपके प्रत्यय का नाम हो जाएगा क्तवतु प्रत्यय। तो देखिए धनवान भूतवान दोनों समान लग रहे थे। समान दो पदों में भिन्न भिन्न संधि समास प्रत्यय होना ही डाउटफुल टेस्ट सीरीज है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही उत्तर है धनवान में तो प्रत्यय हो जाएगा मतुप, जबकि भूतवान में प्रत्यय हो जाएगा क्तवतु प्रत्यय। याद रखिएगा मतुप होने पर आगे संज्ञा आएगी, जबकि क्तवतु प्रत्यय होने पर आगे धातु आएगी। तो चलिए टेस्ट डाउटफुल टेस्ट सीरीज पाँच यहीं समाप्त होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और सभी भावी शिक्षकों को शिक्षक दिवस की पुनः हार्दिक शुभकामनाएं। मैं चाहती हूं कि नेक्स्ट ईयर जब आप मिले मुझसे तो बिल्कुल एक शिक्षक के रूप में ही मिलिए। चलिए, जयतु संस्कृतम।